Hello dear students, आपका स्वागत है IIT JAM 2018 की इस solution series में और हम करने जा रहे हैं question number 55 of section C. ये प्रॉब्लम भी Integral Calculus से है, just like the previous problem. तो अब जरा इसको समझते हैं कि ये क्वेश्चन हमसे पूछ क्या रहा है। If alpha is equal to this integral then the value of this thing. तो मतलब बेसिक पॉइंट ये है कि आपको अल्फ़ा कैलकुलेट करना है। जब आप अल्फ़ा कैलकुलेट कर लेंगे इस इंटीग्रल को सॉल्व करने के बाद, फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पर वो अल्फ़ा प्लेस करेंगे और इसकी वैल्यू निकाल देंगे, वही आपका आंसर होगा। तो मेन पॉइंट है कि आपको इस इंटीग्रल को सॉल्व करना है। Alpha is equal to pi by six to pi by three. ऊपर न्यूमरेटर में आपके पास लिखा है साइन टी कॉस टी। अब ध्यान देखिए नीचे है sine two t. Sine two t को आप जानते हैं कि हम कितना लिख सकते हैं, two sine t cos t, ये लिख सकते हैं आप साइन टू टी की, साइन टू टी की आइडेंटिटी। मैं क्या करूंगा, यहीं पर वन ऐड कराऊंगा और वन सब्ट्रैक्ट करा दूंगा। मैं साइन टू टी की आइडेंटिटी का यूज़ कर रहा हूँ। साइन टू टी जो होता है वो होता है two sine t cos t, ठीक है। अब मैंने वन ऐड क्यों कराया, क्योंकि मैं चाहता हूं इसको sine t plus cos t का होल स्क्वायर बनाना, इतने पार्ट को, है ना। अब आपको उस पार्ट को वो बनाना है होल स्क्वायर सच that उस इसका जो डेरिवेटिव होना चाहिए वो न्यूमरेटर में लिखा होना चाहिए। मेरी बात समझ आ रही है? चलिए देखते हैं मैं क्या कह रहा हूं। तो चलिए देखिए मैंने करा क्या है। मैंने इसमें से माइनस वन कॉमन लिया और मैंने ये चीज़ निकाली। इसको निकालने का इतना बेनिफिट क्यों है, क्योंकि आप वन को लिख सकते हैं sine square t plus cos square t. हम जानते हैं sine square t plus cos square t one होता है। तो यहां पर अगर आप रिप्लेस करेंगे तो ये बन जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। मतलब कि आप देखें मैं इसको क्या करने वाला हूं, अब मैं इसको लिखूंगा sine t minus cos t का होल स्क्वायर। आपको मेरी बात समझ आ रही है? अब मैंने सिर्फ इतने ही पार्ट को क्यों नहीं लिखा वो चीज़, क्योंकि देखिए अगर आप डिनोमिनेटर को अब आप कुछ सब्स्टिट्यूट करते हैं, मान लीजिए आपने z substitute करा तो एग्जैक्टली आपको न्यूमरेटर मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं मैं क्या कर रहा हूं। Sine t minus cos t में अगर आप इस चीज़ को z put करते हैं तो dz is equal to कितना आ जाएगा बताओ, cos t plus sine t।
dt, है ना। तो cos t plus sine t d t is equal to d z आ रहा है, तो जो न्यूमरेटर वाली चीज़ है वो डिनोमिनेटर से आ जा रही है। तो आपने क्या लिखा इसको फाइनली, लिमिट्स के बारे में हम अभी बात करेंगे, आपने इसको लिखा d z by one minus z square. अब आप इसका फॉर्मूला तो आप जानते हैं कितना होता है, साइन इनवर्स जेड, है ना। पहले आता है वन बाई ए, चलो मैं लिखता हूं। तो इस फॉर्मूले की मैं बात कर रहा हूं जो मैं यहां पर यूज करने वाला हूं। तो आपका कितना आ जाएगा sine inverse z by one. तो साइन इनवर्स जेड है कितना, जेड को अगर आप वापस रिप्लेस कर देते हैं sine t minus cos t, तो फिर आप क्या कर पाएंगे, डायरेक्टली इन्हीं लिमिट्स का यूज कर पाएंगे। अगर आप सब्स्टिट्यूशन को रिप्लेस नहीं करते हैं, यहां पर z ही रहने देते हैं, तो फिर आप इस लिमिट्स का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि ये लिमिट किसकी है, t की है। इस बात को ध्यान दें। तो कभी भी अगर आपने सब्स्टिट्यूशन लिया है, या तो आप उसी वक्त लिमिट चेंज कर दें और आपका न्यू लिमिट्स आ जाएगी यहां पर इंटीग्रल में, या फिर आप z को वापस से वही रिप्लेस करें और पुरानी लिमिट्स का यूज कर लें। चलिए अब कैलकुलेट करते हैं। तो sine sine pi by three कितना होता है बताओ, साइन पाई बाई थ्री होता है रूट थ्री बाई टू और कॉस पाई बाई सिक्स होता है रूट थ्री बाई टू। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा देख लेते हैं। तो ये फाइनली आपके पास आ जाएगा। अब आप देखिए, आप क्या जानते हैं, आप जानते हैं कि साइन इनवर्स ऑफ, आप जानते हैं sine inverse of minus x कितना होता है, माइनस साइन इनवर्स एक्स। ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री की एक प्रॉपर्टी है, हम इसका यूज़ करने वाले हैं कि sine inverse of minus x minus sine inverse x होता है। इसकी हेल्प से हमने क्या करा, अल्फा की वैल्यू लिख दी। देखिए इसमें से माइनस कॉमन ले लीजिए, प्लस हो जाएगा, तो फाइनली आपके पास क्या रिजल्ट आ जाएगा, two twice of sine inverse root three by two minus one by two, है ना। अब आप इस अल्फा को यहां पुट कर दीजिए, तो आपको निकालना था twice sine alpha by two, तो अगर आप इसको अल्फा से डिवाइड कराएंगे तो कितना जाएगा यहाँ पर, sine inverse of root three by two minus one by two. तो ये चीज़ कंप्लीट हो गई। अब आपको प्लस वन करना है और फिर होल स्क्वायर करना है, ये चीज़ आपका आंसर है। अब देखिए साइन, ये लिखा है एफ, ये लिखा है एफ इनवर्स, तो ये आइडेंटिटी हो जाएगा, तो इसका मतलब यही चीज़ जो लिखी है ये आ जाएगी बाहर। तो फाइनली आप इसका आंसर कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा, twice root three by two minus one by two plus one. तो ये फाइनल कितना जाएगा, root three minus one plus one, तो ये माइनस वन से वन कट गया, तो रूट थ्री का होल स्क्वायर, तो ये मतलब ये आ जाएगा थ्री। तो हमारा आंसर इस प्रॉब्लम का जो है वो है थ्री।
तो देखिए ये बहुत इजी प्रॉब्लम थी, टोटली इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड थी कि आप इसको ऐसा लिख पाएँ, है ना। अगर आप इसको ऐसा लिख पा रहे हैं तो आप इसको बहुत इजीली सॉल्व कर देंगे, वरना ये बहुत डिफिकल्ट प्रॉब्लम बन सकती है। तो इंटीग्रल्स में मैं नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा ब्रेन ब्रेन ज़्यादा यूज़ हो रहा है, आपको सिर्फ कुछ बेसिक बेसिक इंटीग्रल अगर आपको अच्छे से सॉल्व करने आते हैं, आपको एक्सपीरियंसड है, तो आप इनको सॉल्व कर सकते हैं बहुत ईजीली, ठीक है। और अगर आपको कोई भी डाउट इस प्रॉब्लम में है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर कोई डिफरेंट प्रॉब्लम है आपकी तो आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं, वहाँ से आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। Right, so thank you.